हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। दोस्तों, माँ लक्ष्मी की पूजा आराधना जब आपकी संपूर्ण हो जाए तो आपको एक धनदायक पोटली बनाना बहुत आवश्यक है, जिसके बारे में मैं पहले भी बात आपसे कर चुकी हूँ। तो देखिए, दिवाली की रात ही ये पोटली बनती है और दिव्य पोटली होती है और आपको ना तो इधर उधर की बातें बताऊंगी, ना ही कुछ इस प्रकार की चीज़ें जो आपको ढूंढने में मुशक्क़त हो। और ये तो आपको दावा करती हूँ कि ये पोटली वास्तविक धनदायक पोटली है नाम के अनुसार। चीज़ें क्या लेनी है वो देख लीजिए। देखिए, सबसे पहले जो है आपको लेना है कमलगट्टा। कमलगट्टे के बीज या फिर उसकी माला आपको बड़ी आसानी से बाज़ार में मिल जाएंगी, तो वो ले लीजिए। एक हल्दी की गांठ ले लीजिए। और जो ये धनिए पे आप फूल देख रहे हैं, वो फूल मैंने धनिए को पूजन किया है। आप दिवाली पूजा में आप भी धनिए का पूजन करते हैं तो वही धनिया रहेगी, वही सारी चीज़ें रहेंगी, वही कमलगट्टे के बीज जो आप माँ लक्ष्मी को चढ़ाए हैं, तो कुछ माँ लक्ष्मी को चढ़ाइए, कुछ पोटली के लिए। अब देखिए, सबसे जो ज़रूरी चीज़ है वो है ये पैसा। पैसा इसमें डालना बहुत ज़रूरी है। आप चाहें तो हज़ार, दो हज़ार, चार हज़ार, दस हज़ार जितने पैसे हैं आप डालें, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना है, पोटली में डालते समय जो आपकी चीज़ें होंगी उनको आप खोलेंगे नहीं कम से कम एक साल के पहले। यानी कि ये पैसा जो मैं अभी पोटली में डाल रही हूँ उनको कब खोलूँगी, तो अगली दिवाली पर ही खोलूँगी। तो आप उतने ही द्रव्य डालें जितनी आपकी आमदनी हो, जितना आप कर सकें। और एक चीज़ का और ध्यान दिए दीजिए जो कि विशेष है, तो ध्यान दीजिए इस बात पे, ये जो पैसे आप पोटली में डालते हैं उनको आप खर्च कर सकते हैं। कब खर्च कर सकते हैं? अगली दिवाली पे, या फिर आपकी अगली दिवाली के पैसे हैं और आप बीच में खर्च करना चाहते हैं तो वैसे तो खोलिए मत, लेकिन जैसे मैं अभी डाल रही हूँ जो पैसे, वो अगली दिवाली के बाद जब चाहूँ इसे निकाल कर खर्च कर सकती हूँ। तो जितने पैसे आपने डाले हैं, डालना है डाल दीजिए, लेकिन एक साल बाद ही आप इसे खर्च कर सकते हैं। और खर्च करने में भी कुछ नियम है कि ये हमारे घर की लक्ष्मी मानी जाती हैं, तो हमेशा इसे खर्च आप स्वयं के ऊपर करें या फिर आपके हस्बैंड हैं उनके ऊपर करें। इसको बेटी को या फिर दान स्वरूप कभी नहीं दिया जाता, ऐसी मान्यता है कि इससे लक्ष्मी की हानि होती है। तो ये सारी चीज़ें देखिए, हल्दी की गांठ और पैसे मैंने पहले डाला, हल्दी की गांठ, ये कमलगट्टी का बीज हुआ, ये हुआ फूल जो कि माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से ये फूल जो है ये अभिमंत्रित हो जाता है। और धनिया, कुछ धनिया को आप इस प्रकार बचा कर रख लें और इसे क्यारी में, गमले में डाल लें और ये हो गई आपकी धन धनदायक पोटली। एक चीज़ और है जो कि हाँ, ये है कसैली, ये भी इसमें रहे, कसैली यानी कि सुपारी। और ये जो पोटली आप बंद करेंगे माँ लक्ष्मी के मंत्र को बोलते हुए आप बंद करेंगे। हाँ, एक चीज़ और आपको बताना मैं पहले भूल गई, सबसे पहले आप जो है इस सुपारी पे, इस जो आपकी पोटली है उस पर आप बनाना ना भूलें स्वास्तिक। स्वास्तिक आप पहले बना लें, मैं बना चुकी हूँ क्योंकि ये रेड है तो इस पर दिखाई नहीं दे रहा है। तो इस प्रकार बना करके और इसके मुंह को जो है बांध दे और बांध करके ही आपको कोई भी मंत्र या फिर जो भी जाप करना है वो कीजिए और पूरी रात आपकी पोटली यहीं पड़ी रहेगी। और ये पोटली आपकी तैयार हो गई। आप जो है इसका बहुत महंगे पैसे दे करके बहुत लोग पोटली देते हैं, पाँच हज़ार, दस हज़ार, दो हज़ार, इससे अच्छी ये पोटली है। हाँ, एक चीज़ और बता दूँ, कुछ लोग कौड़ियों को ला कर रखते हैं। कौड़ियाँ रखना शुभ भी होता है, लेकिन कौड़ियाँ न मैं लाती हूँ इसलिए और न ही आपसे कहती हूँ, क्योंकि देखिए कौड़ियों में बहुत कौड़ियाँ ऐसी हैं जो प्लास्टिक की बनी होती हैं, तो उन कौड़ियों को रखने का कोई फ़ायदा नहीं होता है, बल्कि प्लास्टिक वगैरह का उपयोग करना बेहद जो है वो अपशगुन टाइप का माना जाता है, इसलिए मैंने नहीं रखा। तो आप इस प्रकार के इन चीज़ों से ये बनाएं, क्योंकि जो लोग इस पोटली को बनाए हैं वो लाभान्वित हुए हैं, इसलिए मैं इतने विश्वास के साथ इस पोटली की बात आपसे कर रही हूँ। तो उम्मीद करती हूँ जानकारी आपको पसंद आएगी। धन्यवाद।